जय सिरी राम, जय हनमान, ओम सिरी हनुमन ते नमा, हनमान जी का असिरवाद सदा आप पर बना रहे, हनमान जी के असिरवाद से आपका भाग्य उदे हो, जीवन में सुक समरिदी सो भाग बढ़े, आपका कल्यान हो, निश्चे प्रेम परतीत ते बिने करे सर्मान, तेहीं के क सिद्ध करे हनमान हनमान जी आपको भाग्य साली बनाए संकत से रच्छा करो हे महावीर हनमान संकत मोचन किरपानिधान जय हनमान जय जय हनमान तुलारासिवारों धृती योग रेप्ती नचत्रे आज बुद्ध और विरस्पती का परभाव राहु की छाया सनी सुक्रे सुख और जीवन में खुसियों को बढ़ाने वाला बुद्ध और विरस्पती का परभाव आज तुलारासिवारों के लिए सनी सुक्रे चंद्रमा की द्रिष्टी स्वभाग्य धन लाब का सुन्दर योग जो आपकी किस्मत को बदलेगा आपके जीवन में सफलता शाली होगा आपके जीवन में लाब का योग है तुलारासिवारों आज बुद्ध और विरस्पती का परभाव रेप्ती नच्छत्र में है बुद्ध जो है आपके भग्य अस्थान का स्वामी है जबकि विरस्पती प्राक्रम अस्थान का जब भग्य और साहस मिल जाता है तो इंसान के जीवन में बड़ा बदलाव आता है जब भग्य साथ दे और आपका प्राक्रम आपको आगे बढ़ाने की कोशिस करे ऐसे समय में भग्य के सितारे बुलंद होते हैं आपके जीवन में लाब का योग बनता है आपके जीवन में सुख बरता है आज चंद्रमा दो बच कर तीन मिनट पर आपकी रासी तुला के सत्म भाव में गोचर करेगा चंद्रमा का सातने भाव में गोचर करना आज विरस्पती का पंचम भाव में गोचर करना आपकी जीवन में सम्रिधी और धन का लाब देगा क्योंकि सत्तम भाव गिरस्त जीवन का भाव होता है पंचम भाव आपके परिवार और बच्चों का घर होता है जब बिरसपती पंचम भाव में गोचर करता है और चंद्रमा सातमे भाव में उस समय आपके जीवन में आनंद बरता है आपके बच्चों की तरक्की होती है आपके जीवन में लाब और सफलता मिलता है ऐसे समय में ही आप जीवन में आगे बढ़ते हैं समरिद्धी और सुख प्राप्त करते हैं पुलारासिवारो आज कोई बड़ी काम्याबी और सफलता आपको अवस मिलेगी क्योंकि आज बुद्ध जो आपके कर्म अस्थान में सुर्ज के साथ गोचर कर रहा है आपके जीवन में उन्नती का योग बना रहा है क्योंकि आपकी कुणली का दस्मा घर आपका कर्म अस्थान होता है यही से आप जीवन में आगे बढ़ने का साहस अपने मजबूत इरादा सकती से जीवन में कुछ पानी की इच्छा यही से जीवन में धन्सुक की प्राप्ति यानि आज आपके कर्म अस्थान में बुद्ध और सुर्ज का गोचर है जो आज आपको उन्नती तरकी सम्रिध्धी और आगे बढ़ने का रास्ता दिखाएगा आज यह रावू का गोचर जो आपकी कुण्डली के अस्टम भाव में है रावू जो अस्टम भाव में गोचर कर रहा है आपके जीवन में हर परसानी और बाधा से आपकी रच्छा करेगा आपके दिन को लक्की बनाएगा आपके जीवन में जो भी चिंता है कस्ट है बाधा है रुकावटे हैं रावू सबको दूर करेगा क्योंकि आज रावु के उपर सनी का परभाव है सनी जो सुख स्थान में बैठा है वो रावु को प्रिरित कर रहा है कि रावु भी आपके जीवन में सुखों को बढ़ाए जब रावु के उपर सुख में बैठा सनी का परभाव परता है और चंद्रमा जब सत्तम भाव में रहता है तो ऐसे समय में आपके जीवन में हर समस्या का समाधान मिलता है आपका भाग्य आगे बढ़ता है आप जीवन में तरक्की, समरिध्धी और सुख प्राप्त करते हैं क्योंकि ये कल्यानकारी योग है ऐसे योग में आप जीवन में आगे बढ़ते हैं आपका गुड़ लग आपको बहुत सुख धन्द सौभग्य देता है तुलारासिवारो आज राहू और सनी दोडो चंद्रमा से प्रभावित हैं क्योंकि सनी जो स्रवन नच्छत्र में भर्मन कर रहा है नच्छत्र का स्वामी चंद्रमा है वहीं राहू रोहनी नच्छत्र में भर्मन कर रहा है जिसका नच्छत्र का स्वामी भी चंद्रमा है आज चंद्रमा जो आपके सत्तम भाव में बैठा है आपके कर्मस्थान का स्वामी है जिसके कारण चंद्रमा आपके जीवन में समरिध्धी और उन्नत्ती का योग बनाएगा चंद्रमा के कारण धन समपत्ती बरहेगी आपकी कुंडली में जो विरस्पती का प्रभाव है वो आपको भाग्य साली बना रहा है धन की थोड़ा भी कमी नहीं होगी धन की परिसानी दूर होगी आप अपने हाथों से धन कमाएगे आगे बरहेगे सम्रिध्धी और सुख प बुद्धे जिनके मित्रगरा सुर्ज सुक्रे और राहू हैं आपकी कुंडली में सुर्ज इस समय बुद्ध के साथ कर्मस्थान में गोचर कर रहा है जबकि सुक्रे मंगल के साथ लाबस्थान में बैठा है वहीं राहू अस्टम्भाव में गोचर कर रहा है दूसरी गरा सुर्ज चंद्रमा मंगल हैं सुर्ज का बुद्ध के साथ गोचर चंद्रमा का सात्मे भाव में और मंगल का लावस्थान में यानि जीवन सुन्दर और सुखद होगा आज किसी भी निर्णे को आप आसानी से लेंगे कोई बड़ी खुस खबरी मिलेगी क्योंकि आज का दिन आपके लिए बहुत सुभ है सकरात्मक बदलाव धन कमाने के लिए जो मिहनत करेंगे उसका अच्छा परिनाम तुलारासिवा आज आप बहुत खुस रहेंगे अपनी उन्नती से अपने आत्विस्वास से आगे बढ़ेंगे मन में एक विस्वास होगा जीवन में सुख और धन पाने की लाब अरजित करने की नौकड़ी और वैपार में ऐसा ही परिनाम आज आपको प्राप्त होगा पुलारासिवारो के लिए आज का दिन बड़ा सुभ है सुन्दर योग है जिसमें आपके जीवन में उन्नती तरक्की सम्रिद्धी सुख धन सब कुछ बढ़ेगा आपके मन में अच्छे अच्छे विचार आएंगे जीवन की समस्याओं का समाधान मिलेगा आज आपके परिवार में खुसियां बढ़ेगी दापती जीवन में प्रेम सम्मंध और भी मधूर होगा आज पूरे दिन अपने काम में आप ब्यस्त रहेंगे आज का दिन आपके लिए बड़ा सुन्दर रहेगा आप देखेंगे कि ऐसे समय में ग्रहों की दसा नचत्रों की चाल आपकी किस्मत को बदलने का आपके जीवन में साहस और सौभागी को चमकाने का योग बनाएगा सच्चे मन से मिहनत करने की आवा सकता है अगर आप आज अपने काम को लगन और मिहनत से करते जाएं तो आपके भागी का उद्य होगा आज बहुत सारी पुरानी समस्याएं समाप्थ होगी जीवन में सुख और सुख का अच्छा आनंद लेंगे आज ये स्टूडेंट के लिए समय अच्छा है कुछ नया करने वाला दिन है अपने लच को प्राप्त करने के लिए आप करी मिहनत आरम कर दें क्योंकि भाग्ये आपके जीवन में सुन्दर योग बना रहा है जिससे नौक्री अवस मिलेगी अपने कठोर परिश्रम से आप अपने भाग्ये को बदल सकते हैं तुलारासिवारों ये जो समय है आपके जीवन का सुन्दर समय है ऐसे समय में अपनी महतोकांचा की पूर्ती साहस और आत्म विश्वास से अपने सेल्फ कॉंफिडेंस से तरक्की समरिद्धी और सुक प्राप्त करने का योग आज सनी सुक्रे और चंद्रमा की दृष्टी है चंद्रमा आज रेती नचत्र में बिरस्पती के परभाव से परभावित है जबकी सुक्रे आज मघा नचत्र में केतू के परभाव से परभावित है वही मंगल भी केतु के प्रभाव से प्रभावित है मंगल और सुक्रे जो लाब अस्थान में बैठा है केतु के प्रभाव से प्रभावित है और केतु आपकी कुंडली के धन अस्थान में बैठा है धन अस्थान में बैठा केतु आपके जीवन में उत्सा और उमंग को बढ़ा रहा है अपने उत्सा अपने उमंग से जो भी आप प्रयास करेंगे स्वभाग्य धन पाएंगे धन कमाने की इच्छा पूरी होगी अपने सपनों को साकार करेंगे तुला रासिवारों के लिए ये समय बड़ा सुक और संपत्ती देने वाला समय है तो तुला रासिवारों विस्तार से रासिफल जानने से पहले चलिए जानते हैं आज का सुम मुरत ग्रहों की दसा आज का पंचांग 30 जुलाई सुक्रवार का दिन सावनमा किर्षपच की सत्मीती थी द्रिती योग रेप्ती नचत्रे आज बुद्ध और विरस्पती का परभाव है रावु की छाया है सनी सुक्रे चंद्रमा की द्रिष्टी है आज रेप्ती नचत्र में दिन की सुरुवात सुबह 4 बच कर 49 मिनर से आरंभ होगा उस समय ब्रह्मूरत रहेगा विरस्पती के परभाव से आप परभावित रहेंगे विरस्पती का परभाव जो आपके जीवन में समरिध्धी और उनत्ती देगा विरस्पती का परभाव जो आपके भाग्य को और भी चमकाएगा बिरस्पती का प्रभाव जो सफलता देगा काम्याभी देगा बिरस्पती का प्रभाव जो समरिधी देगा धन देगा आज आप अपने काम को इमंदारी और मेहनत से करते जाएं आज मनवांची सफलता आपको प्राप्त होगी क्योंकि अनेक सुरोतों से आप धन कमाएंगे, अपने साहत से जीवन में आगे बढ़ेंगे, सुख पाएंगे, धन पाएंगे, काम्याभी, तरक्की, सम्रिध्धी, जहां भी रहेंगे आगे बढ़ते जाएंगे आज विरस्पती की दसा में उत्तम फल प्राप्त होगा, जबकि बुद्ध की दसा में धन कमाने की इच्छा पूरी होगी, वहीं आज सुक्रे आपको सुखी बनाएगा, और चंद्रमा भग्य साली बनाएगा तुलारासिवारो, ऐसे समय में आपके अंदर एक नई सक्ती और उर्जा का संचार होगा, नई सोच, नया उमंग, भग्य के साथ आप आगे बढ़ेंगे, आपके जीवन में जो परिवर्तन का योग है, आपके जीवन को सुन्दर और सफल बनाएगा तुलारासिवारो, आज अमरी सिद्धी योग पांच बचकर 41 मिनट पे आरम होगा, उस समय बुद्ध का परभाव सबसे ज़्यादा होगा, बुद्ध जो आपके कर्म स्थान में बैठा है, आपको कर्म करने की प्रेणना देगा, दो बचकर 32 मिनट से, चार बचकर 38 मिनट का समय, सनी की दृष्णी होगी, सनी जो सुख में बैठा है, आपके हाथों से ऐसा काम कराएगा, जिससे आपके जीवन में सुख बढ़ेगा, किस्मत चमकेगी, भग्य साथ देगा, आज भग्य ब्रधी का योग आपके जीवन को सुन्दर और अच्छा बनाएगा, रेप रात्री के समय, आट बच कर बारा मिनर से दस बच कर चव वालिस मिनर का समय, चंद्रमा की दृष्टी, विजश्पती का प्रभाव, ये समय आपके परिवार में खुसियों को बढ़ाएगा, आपके जीवन में एक आकरसन देगा, जीवन साथी का प्यार देगा, आनंद द चला जाएगा, आज का रावुकाल दस बच कर च्यालिस मिनर से बारा बच कर तीन मिनर तक, रावुकाल के दोरान किसी भी सुपकाम का सिरी गनेश ना करे, आज रेप्ती नचत्र है, सुक्रवार का दिन है, बुद्ध और विरस्पती का प्रभाव है, धृती योग है, सनी सुक्रे चंद्रमा की द्रिष्टी है, रावुकी छाया है, पस्चिम दिशा से दिन की सुरुवात न करें, आपके लिए लख्की कलर ग्रीन होगा, लख्की नंबर 6 होगा, तो आज का दिन सुंदर्ज, सुख, धन भाग्ये से आप परिपूर्ण होंगे, सुखी जीवन, खुसाल जीवन, एक नई सुरुवात, समरिद्धी सुख बैभव और खुसी के साथ अपने जीवन में आप आगे बढ़ते जाएंगे, धन कमाएंगे, समरिद्धी और सुख पाएंगे, तुला रासिवारों, ग्रहों पे अधारित अपने रासिपल के लिए रासिपल को ल आपका दिं सुख हो, जै स्री राम, जै हर्मात, जै स्री राम, जै स्री राम, जै हर्मात.